नमस्कार दोस्तों, आप लोगों को अगर धन से संबंधी कोई भी समस्या आ रही है तो आप शनिवार के दिन इस उपाय को जरूर करके देखें। पीपल के वृक्ष का यह उपाय है। रुपये की चाहत किसे नहीं होती, हर कोई चाहता है कि उसे कभी पैसे की कोई कमी ना आए। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके जेब हमेशा भरी रहे, आपकी जेब में हमेशा रुपया भरा रहे, तो कभी खाली ना हो, तो यह चमत्कारी उपाय जरूर आजमाएं। जानें कैसे इस उपाय को करना है और इस उपाय की विधि क्या है, किस दिन करना है। तो दोस्तों, इस प्रभावकारी उपाय को करने के लिए शनिवार का दिन चुनें। शनिवार के दिन किसी भी पीपल के पेड़ के पास जाकर एक पत्ता तोड़कर लाएं। अब इस पीपल के पत्ते को गंगा जल से धोकर उसके ऊपर हल्दी और कुमकुम के घोल से दाएं हाथ की अनामिका उंगली से स्वास्तिक बनाएं और स्वास्तिक बनाते टाइम आप अपनी मनोकामना बोलें। ऐसा लिखने के पश्चात पीपल के इस पत्ते को धूप दीप दिखाएं, उसका पूजन करें, उसे अपने पर्स में रख लें। इस पत्ते को सप्ताह भर अपनी जेब में पर्स में रखे रहने दें और अगले शनिवार वह पत्ता तोड़कर पीपल के वृक्ष के नीचे अर्पित करें। फिर दूसरा पत्ता लेकर आएं। ऐसा ही आपको हर शनिवार को दोहराना है और हमेशा अपनी जेब में रखे रहना है। धन जब तक ये आपके जेब में रखा रहेगा आपके घर में धन की कोई कमी नहीं होगी। इस क्रम को दोहराते रहें और नया पत्ता अपने पर्स में लाते रहें। ऐसा करने से आपके जीवन में लक्ष्मी से संबंधित कोई भी परेशानी नहीं आएगी, धन से संबंधित कोई भी परेशानी नहीं आएगी। पुराने पत्ते को जब तक ना निकालें, ना फेंकें, तब तक नया पत्ता ना लेकर आएं। इस बात का ध्यान रखें। इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें कि पुराने पत्ते को बिल्कुल भी अशुद्ध जगह पर नहीं फेंकना है, कचरे में नहीं फेंकना है। अगर आप हो सके तो उसे शुद्ध जल में प्रवाहित कर दें। कुछ समय तक लगातार इस प्रयोग को करने से आपके घर में धन लक्ष्मी की कोई कमी नहीं महसूस होगी। आपके पर्स में हमेशा रुपया भरा रहेगा और किसी भी प्रकार से पैसे की कोई कमी नहीं आएगी। आप लोग यह उपाय ज़रूर करें। छोटे-छोटे मगर ऐसे उपयोगी उपाय हैं जो हम आप लोग के लिए लेकर आते हैं। पूजनीय श्री pandit pradeepmishra द्वारा कहे गए ये उपाय हैं। अगर आप लोग हमारे द्वारा यह उपाय जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन के घंटे को भी प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि हम जब भी कोई उपाय बताएं आप लोग तक सबसे पहले पहुँचें। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।